हेलो दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल चलिए जानते हैं इंडिया में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि बड़े-बड़े शहरों में गाड़ी लेना ही आसान बात नहीं है लेकिन पार्किंग की समस्या सबसे जादा होती है तो दोस्तों दिल्ली में एक आटोमेटिक पार्किंग बिल्डिंग बनी है जो की दिल्ली वालों को सौगात दिया है साउथ दिल्ली मुंसिपल कॉर्परे दूस्तों क्या है इसकी कॉस्ट और कितनी गाडिया यहाँ पर खड़ी हो सकती है और कहां पर यह लोकेट है तो दोस्तों Green Park Metro Station के पास यह parking building बनाई गई है जो की 17 मंजली building है दिल्ली के लिए एक नई चीज है क्योंकि दिल्दी में ये पहली बार आटोमेटिक पार्किंग सिस्टम बनाया गया है अगर हम प्लॉट की बात करें कि कितने बड़े एरिये में ये बिल्डिंग खड़ी हुई है तो 878 स्क्वार मीटर ही प्लॉट है यानि एक छोटा टुपड़ा है प्लॉट का अगर ये बिल्डिंग नहीं होती इस फ्लॉट में अगर गाड़ी खड़ी करनी होती तो मुस्किल से 40 से जादा गाड़ियां नहीं खड़ी होग सकती थी दोस्तों अगर बिल्डिंग की हाइट की बात करें तो 39.5 मिटर इस बिल्डिंग की उचाई है जिसमें 17 फ्लॉर बने हुए है पर फ्लॉर की बात करें तो 34 विकल्स खड़े के जा सकते हैं जिसमें 8 SUV और 26 सडान कार खड़ी हो सकती है दोस्तों इसको बनाने में जो कौश्ट आया है वो आया है 18.20 करोड रुपीज बात करें दोस्तों पार्किंग फेर की यानि अगर आप गाड़ी महाँ पे पार्क करते हैं एक घंटे के लिए तो 20 रुपे आपको देने होंगे और अगर आप 24 घंटे के लिए गाड़ी खड़ी करना चाहते हैं तो आपको 100 रुपे चुकाने होंगे और अगर बात करें मंतली की तो मंतली पास भी यहाँ पर बनाए जाएंगे जिसमें 1200 रुपे का मंतली पास होगा डे पार्किंग के लिए और अगर आप 24 घंटे 30 दिन के लिए पास चाहते हैं तो वहाँ पर आपको देने होंगे 2000 रुपे मंतली जिसमें डे और नाइट आप गाड़ी को खड़ी कर सकते हैं तो दोस्तों ये विकल्ब दिया है साउथ दिल्ली मुनसिपल कॉर्परेशन ने दिल्ली वालों को और इस तर्ष पर कई सारे और भी पार्किंग जगा बनाई जाएगी दिल्ली वालों के लिए क्योंकि दिल्ली में जमीन की कमी हो चुकी है और गाड़ियां जैसे धीरे-धीरे बढ़ रही है तो पार्किंग समस्या को दूर करने के लिए मुनसिपल कॉर्परेशन ऐसी कई सारे बिल्डिंगे बनाएंगी तो दोस्तों ये वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करेगा शेयर करेगा जै हिन जै भाल